हेलो दोस्तों, मैं फैयाज़ और आप देख रहे हैं Hindi Tech Videos. आज के इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि बिना मोबाइल, बिना प्रोडक्ट के आप कैसे एक अनबॉक्सिंग वीडियो बना सकते हैं, एक रिव्यू वीडियो बना सकते हैं या फिर एक compare video बना सकते हैं। यानी दो प्रोडक्ट के बीच में कैसे आप compare video बना सकते हैं जो कि दिखने में भी काफ़ी अच्छा हो और आपके पास प्रोडक्ट होने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। यानी अगर आपके पास प्रोडक्ट भी नहीं है फिर भी आप compare video बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे वो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ, बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल। अगर आप टेक चैनल चलाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि बिना प्रोडक्ट के आप अनबॉक्सिंग वीडियो बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं कि वो तरीका कौन सा है जिससे हम अपने वीडियो को बना सकते हैं, वो भी बिना प्रोडक्ट के compare video बना सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आजकल compare videos बहुत चलते हैं। जैसे दो मोबाइल हैं, दस दस हज़ार के दो मोबाइल हैं, दो अलग अलग कंपनी के मोबाइल है, तो आजकल लोग जानना चाहते हैं कि आखिर दोनों का प्राइस सेम है या फिर एक का प्राइस एक हज़ार कम एक हज़ार ज्यादा है, तो दोनों में डिफरेंस क्या है। तो ये कंपेयर जो है, आप compare videos कहलाते हैं, आप इनको बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलिए हम लैपटॉप स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है। तो आ गया मैं यहाँ पे अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और देखिए अभी हमारा लैपटॉप स्क्रीन बिल्कुल ब्लैंक है, खाली है। एक बार मैं यहाँ पे अगर एंटर बटन दबाऊं, देखिए मैं एक बार यहाँ एंटर बटन दबाता हूँ तो यहाँ पे ये दो प्रोडक्ट आ गए जो कि काफ़ी खूबसूरत है। यहाँ पे Xiaomi Redmi 9 और 9A। तो सोचिए कोई बंदा जब मोबाइल खरीदना चाहता है और उसके दिमाग में Redmi 9 है तो फिर वो सोचेगा कि 9 और 9A में क्या फ़र्क है, इनके प्राइस में क्या फ़र्क है, इनके फीचर्स में क्या फ़र्क है। तो उसके लिए ये वीडियो काफ़ी बढ़िया रहेगा। तो देखिए यहाँ पे मैं एक बार और जब एंटर बटन दबाऊंगा तो ये दोनों चीज़ें चली गई और फिर एक बार मैं एंटर बटन दबाऊंगा तो यहाँ पे आ रहा है डायमेंशन, यानी कि इन दोनों मोबाइल का डायमेंशन क्या है, इनकी मोटाई, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, वो सारी चीज़ें क्या है। और एक बार एंटर बटन और दबाऊंगा मैं तो यहाँ पे उसका डायमेंशन आ जाएगा। तो ये काफ़ी शानदार वीडियोस ऐसा बनता है। देखिए यहाँ पे आ गया, एक तरफ है Redmi 9, एक तरफ है Redmi 9A और यहाँ पे उसके कुछ फोटोज भी हैं। और यहाँ पे अभी हाइट की बात हो रही है कि एक का हाइट कितना है, दूसरे का हाइट कितना है। इसके बाद जैसे ही आप एक बार एंटर बटन दबाएंगे ये सारी चीजें यहां से वापस चली जाएंगी और फिर एक बार आप जब एंटर बटन दबाएंगे तो ये फिर वापस दूसरी चीजें यहाँ पे आ जाएंगी। अब यहाँ देखिए विड्थ आ गया, यानी मोबाइल का विड्थ कितना है। तो इस तरह से आपको अब देखिए आपको इसमें करना कुछ नहीं है, ज्यादा कुछ नहीं करना। सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि ये पूरा एनिमेशन कैसे काम करता है और यहाँ पे इसको कैसे बनाया जाता है, वो सारी चीजें मैं आपको बता दूंगा। और यहाँ पे देखिए थिकनेस की बात आ गई तो मोबाइल की थिकनेस क्या है, और ये काफी बढ़िया compare video है। इसमें आपको प्रोडक्ट की भी जरूरत नहीं है और जो भी इसमें चीजें चाहिए वो सारी आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी बिल्कुल फ्री में, मुफ्त में। अब यहाँ पे देखिए कैमरा की बात हो रही है कि दोनों मोबाइल का कैमरा कैसा है। तो ये compare video है जो कि काफी लोग देखते हैं क्योंकि बहुत सारे ऐसे मोबाइल है, बहुत सारे ऐसे डिवाइसेस हैं या बहुत से ऐसे प्रोडक्ट हैं जो सिमिलर होते हैं लेकिन उनमें थोड़ा बहुत फर्क होता है और लोग चाहते हैं उनके बीच में कंपेयर करना, देखना कि दोनों में क्या फर्क है। तो यहाँ पे देखिए कैमरा की बात हो रही है और फिर हम यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, ये सारी चीजें चली जाएंगी। अच्छा ये पूरा चीज में आपको बहुत ध्यान से वीडियो देखना नहीं तो बाद में फिर पछताओगे। डिस्क्रिप्शन में मत जाओ, वहाँ लिंक नहीं है डाउनलोड करने का, ठीक है। और यहाँ पे ये camera, rear camera, front camera दोनों, पहले जो था रियर कैमरा था, ये फ्रंट कैमरा है कि दोनों फ्रंट कैमरा कितना कितना है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे बना सकते हो। और यहाँ पे स्टोरेज एंड रैम की बात की जाए तो वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, स्टोरेज एंड रैम कितना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको दो मोबाइल दिखाया है, आप यहाँ पे अलग अलग कंपनी के हज़ारों मोबाइल है और ये मुझे लगता है ऐसा नीच है जिसपे आपको कुछ ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि रोज मोबाइल लॉन्च हो रहे हैं, हज़ारों मोबाइल है जिनका आप कंपेयर कर सकते हैं। मतलब आप थक जाएंगे लेकिन वीडियो के जो नीचे जो आइडियाज़ है वो मिलने बंद नहीं होंगे, इतने आइडिया यहाँ मिलेंगे, इतने mobile compare करने का आपको तरीका मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ स्टोरेज रैम था, तो ये काफ़ी अच्छा है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये PowerPoint में है और ये PowerPoint template है और इसे मैंने बनाया है, इसलिए ये कॉपीराइट फ्री है। और इसमें आपको करना कुछ नहीं है, इसमें आपको डाटा चेंज करना है और आपको यहाँ पे फोटोज़ बदलने हैं। तो वो डाटा कहाँ से मिलेगा और वो फोटोज़ कहाँ से मिलेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे प्रोसेसर वगैरह सारी चीज़ें बहुत अच्छा, ये आठ दस पेज बनता है, आपकी तीन चार मिनट की वीडियो बन जाएगी। अभी इसी वीडियो को देख लो, दो तीन मिनट की वीडियो हो ही गई, लगभग पाँच मिनट की वीडियो हो गई। तो इस तरह से आप इस पाँच छः मिनट की वीडियो भी बन जाएगी, यानी कि आपका अच्छा वीडियो का लेंथ भी हो जाएगा और जानकारी भी अच्छी हो जाएगी। और लास्ट में यहाँ पे देखिए प्राइस की बात कर लेते हैं, तो इन दोनों की प्राइस कितनी है। लास्ट जो आपका स्लाइड होगा वो प्राइस के ऊपर होगा कि दोनों की प्राइस क्या है, यानी कि Redmi 9 और Redmi 9A की प्राइस क्या है। और इससे एक चीज और है कि इससे आप अपना एफिलिएट भी कर सकते हैं, यानी कि आप अपना अमेज़न पे एफिलिएट लिंक बना लीजिए और इन दोनों का जो एफिलिएट लिंक है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दीजिए, तो आप वहां से भी अर्निंग कर सकते हैं। तो ये कमाई करने का भी बहुत अच्छा तरीका है अपने यूट्यूब चैनल से, यानी कि आपकी वीडियो भी बन गई और एफिलिएट से कमाई भी हो गई, आपने लिंक नीचे डाल दिया डिस्क्रिप्शन में, तो ये सारी चीजें हो जाएंगी। तो यहाँ पे लास्ट हो गया हमारा, ये हमारा लगभग PowerPoint प्रेजेंटेशन खत्म हो गया। यहाँ पे हम इसे बंद करते हैं और देखिए ये पीपीटी है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि इस पीपीटी को बनाया कैसे जाता है। तो देखिए इस पीपीटी को बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। इसको बनाने के लिए हर स्लाइड में अलग अलग चीज़ें करनी पड़ती है। ऐसा नहीं कि ये टेम्पलेट नहीं है कि एक पेज मैंने आपको बना के दे दिया और आप इसके बाद आप बस कॉपी पेस्ट या डुप्लीकेट पेज बनाते जाइए। हर पेज का एनिमेशन अलग अलग है, तो इसको बनाने के लिए बहुत थोड़ा सा मुश्किल है, नामुमकिन तो नहीं है। जब मैंने बनाया, मुझे पीपीटी नहीं आता, मैंने बना लिया तो कोई बना सकता है। आप लोग तो मेरे से भी ज़्यादा महारथी हो, आप लोगों में से बहुत से लोग हैं ऐसे जो बना सकते हैं, लेकिन हर कोई नहीं बना सकता है। ये चीज़ मैं बोलूँगा कि हर कोई नहीं बना सकता है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, आपको ये पीपीटी दे दूंगा, ठीक है। आप इसको डाउनलोड करिए और बस इसके फोटोज को बदलिए और इसके डेटा को बदलिए। अब डेटा कहां से मिलेगा, सिंपल सा है, आप यहां पे फ्लिपकार्ट ओपन कर लीजिए या फिर आप अमेजोन ओपन कर लीजिए और वहां से कोई दो मोबाइल ले लीजिए, वहीं पे उनके डेटा मिल जाएंगे, वहां से कॉपी पेस्ट कर लीजिए। और फोटो की बात करें तो आप फोटो भी वहां से ले सकते हैं, या फिर आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हो मोबाइल के और वहां से फोटो ले सकते हैं, या फिर आप गूगल से भी फोटो ले सकते हैं, क्योंकि मोबाइल के ऊपर फोटो का कोई कॉपीराइट नहीं होगा, बशर्ते उस मोबाइल फोटो के ऊपर किसी का कॉपीराइट वाटर मार्क ना हो। यानी कि आपको ये ध्यान रखना होगा कि कोई वाटर मार्क ना हो। सिंपल सा फोटो, अब जैसा भी मैंने दो फोटो लगाया है जो कि अभी आपको स्क्रीन पे देख रहे हैं, कौन कॉपीराइट देगा भाई? ये तो फोटो एक हज़ार जगह आपको मिल जाएंगे, रेडमी के साइट पे मिल जाएंगे, अमेजोन पे मिल जाएंगे, फ्लिपकार्ट पे मिल जाएंगे, हर जगह मिल जाएंगे। तो इनमें कॉपीराइट नहीं होता है क्योंकि ये कंपनियां होती ही हैं। अगर आप ऐसा वीडियो बना रहे हो तो फ्री में कंपनियों का एडवर्टीजमेंट दे रहे हो, तो वो आपको क्यों कॉपीराइट देंगी अपने फोटोज़ के लिए। तो आप इनके साइट से जाकर ले सकते हो, अमेजोन से ले सकते हो या फिर आप फ्लिपकार्ट से ले सकते हो, लेकिन ध्यान रखना कि अमेजोन या फ्लिपकार्ट का लोगो वोगो ना हो, वाटर मार्क ना हो, तो वहां से बहुत आराम से ले सकते हो। सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, जैसे फोटो पे एक बार क्लिक करो, डिलीट बटन दबा दो, डिलीट हो गया। अब यहाँ जो भी फोटो आप लगाना चाहते हो, यहाँ ऊपर इंसर्ट बटन है, क्लिक किया और यहाँ से पिक्चर क्लिक किया, दिस डिवाइस क्लिक किया और जो भी फोटो यहाँ पे आप लेना चाहते हो लेके यहाँ पे लगा सकते हो। मैं कोई सा भी एक फोटो आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे डेस्कटॉप पे जाता हूँ और यहाँ से कोई एक फोटो ले लेता हूँ। जैसे ये फोटो तिरंगा है, इसे मैंने ले लिया। अब देखिए ये फोटो यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से आपको फोटो ले लेना है। आपको जो फोटो लेना है वो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा कि उसकी जो ऊंचाई है लगभग छह सौ होनी चाहिए, छह सौ पिक्सल होने चाहिए और चौड़ाई दो सौ या तीन सौ के आसपास होनी चाहिए। तो काफ़ी छोटा फोटो आपको नहीं लेना है। तो देखिए ये कुछ इस तरह से आ गया। तो इस तरह से आप यहाँ फोटो बदल सकते हो। रही प्राइस की बात, आप एक बार क्लिक करेंगे, जिस भी टेक्स्ट पे एक बार क्लिक करोगे आप वहाँ पे एडिट करने का ऑप्शन आ जाएगा। देखिए ये दस हज़ार रुपये हो गया, आप एडिट कर सकते हो। नीचे जो मोबाइल नेम है आप इनको भी बदल सकते हो। रेडमी यहाँ पे मैं टेन कर देता हूँ। अब मान लीजिए यहाँ पे कुछ ऐसा आप नाम रखते हैं जो कि बॉक्स से बड़ा हो गया। देखिए अब जैसे यहाँ पे मैंने रेडमी हंड्रेड कर दिया तो ये बॉक्स से बड़ा हो गया, दो लाइन में हो गया। तो आपको इसके फॉन्ट को छोटा करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, इसको डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से फॉन्ट के साइज को छोटा कर देंगे। देखिए फॉन्ट के साइज को मैंने छोटा किया और फिर ये एक लाइन में आ गया। हालांकि थोड़ा सा ये छोटा हो गया दूसरे वाले से, तो दूसरे वाले के भी फॉन्ट को थोड़ा छोटा कर लीजिए, दोनों को एक बराबर कर लीजिए। तो बहुत आराम से एडिट हो सकता है। किसी भी पेज को एडिट करना चाहे, जैसे यहाँ पे है पाँच हज़ार एम एच बैटरी है, तो मैं मान लीजिए पाँच हज़ार एम एच बैटरी, यहाँ पे दस हज़ार एम एच है, तो ये देखिए दस हज़ार एम एच बैटरी मैंने लिख दिया। तो इस तरह से आप इसको आराम से चेंज कर सकते हैं, कोई भी एडिटिंग कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया, बिना प्रोडक्ट के आप एक रिव्यू वीडियो बना सकते हैं। देखिए जब ये पूरा आपका जो स्लाइड है बन के रेडी हो जाए, जितने भी आप मोबाइल दिखाना चाहते हैं, जो दो मोबाइल आप लेना चाहते हैं उन दोनों का कंपेयर करने के लिए आप यहाँ पे उनके फोटो लगा दीजिए, उनके बाकी डिटेल लगा लीजिए, बैटरी वाले सेक्शन में बैटरी का डिटेल लगा लीजिए, प्रोसेसर, अब यहाँ पे ये प्रोसेसर है, आपको सिंपली इस पेज में आना है और जो भी आपने मोबाइल लिया उन दोनों के प्रोसेसर में देखिए क्या क्या है, वहाँ से कॉपी करिए, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। तो आप यहाँ प्रोसेसर लगा दीजिए। जब ये आपकी पूरी स्लाइड कंप्लीट हो जाए तो सिंपली आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करना है और इस स्लाइड को शुरू से प्ले कर लेना है। जैसे यहाँ पे शुरू में प्ले कर लेना है आपको और स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करना है और एंटर बटन दबाते जाना है और ये आपका स्लाइड प्ले हो जाएगा। पीछे से आपको वॉइस ओवर करना है, जैसा भी मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ। मान लीजिए कि टेम्पलेट बन गया है, मान लीजिए मैं यहाँ पे compare video बना रहा हूँ, Redmi nine versus Redmi nine A। चलिए आज देखते हैं कि इन दोनों में फ़र्क क्या है। फिर एक बार एंटर बटन दबाएंगे सारी चीज़ें चली जाएंगी। फिर एक बार एक बार एंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ पे डायमेंशन आएगा और यहाँ पे हम देखेंगे कि इन दोनों के बीच में डायमेंशन में क्या फ़र्क है। तो Redmi 9 का हाइट कितना है, Redmi 9A का हाइट कितना है, तो 9 का हाइट है 77.04 mm और Redmi 9A का भी हाइट है 77.07 mm।
ये हो गई हाइट। इसके बाद हम बात करते हैं विड्थ की। तो देखिए कुछ इस तरह से आप वीडियो बना सकते हैं, वॉइस ओवर कर सकते हैं। जब पूरी स्लाइड कंप्लीट हो जाए आप अपने स्क्रीन रिकॉर्डर को बंद करिए, वीडियो को एडिट करिए, यूट्यूब पर अपलोड करिए, हो गया सिंपल। तो अब बात करते हैं इसको डाउनलोड की, कि इसको आप डाउनलोड कैसे करेंगे, कि जो ये अभी आपने वीडियो देखा है जिसमें जो टेम्पलेट है इसको आप डाउनलोड कैसे करेंगे। देखिए इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आपको उसे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से आप जिस एक वेबसाइट पे जाएंगे और वहाँ पे आपको एक टाइमर चलता हुआ दिखेगा 30 सेकेंड का। आपको 30 सेकेंड वेट करना है। जब आप 30 सेकेंड वेट करेंगे तो वहाँ पे आपको फ्री डाउनलोड का एक बटन दिखेगा बड़ा सा, आप उसे क्लिक करेंगे, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद ये जिप फॉर्मेट में होगा और जब आप जिप फॉर्मेट को ओपन करेंगे तो वहाँ पे पासवर्ड मांगा जाएगा और उसका पासवर्ड मैं आपको बता देता हूँ, उसका पासवर्ड है 4967, उसका पासवर्ड है 4967। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।